नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, जब मैं ये azalea के प्लांट लेके आया था तो मैंने आप लोगों के साथ जो वीडियो शेयर करी थी उसके अंदर बहुत सारे लोगों की ये रिक्वेस्ट आई थी कि इसका रिपॉटिंग का वीडियो मैं जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करूं। लेकिन मेरे साथ आज बहुत ही अनफॉर्चुनेट थिंग हुई कि सुबह मैंने जो है, सुबह क्या कल शाम को मैंने इनकी रिपॉटिंग जब करी थी तो मैंने पूरा वीडियो इसका जो है रिपॉटिंग का पूरा प्रोसेस जो है वो शूट किया था। वैसे कोई बहुत टफ प्रोसेस इसका नहीं होता रिपॉटिंग का, लेकिन मैंने पूरा शूट करके रखा हुआ था। और सुबह जो है पता नहीं कैसे मेरे मोबाइल फ़ोन फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, जिसकी वजह से मैं उसको बार बार ठीक करने की कोशिश कर रहा था। ऐसे में कुछ वीडियो जो मतलब रैम इसकी थोड़ी आप लोग समझ सकते हैं भरी हुई थी, तो मैंने उन वीडियोज़ को डिलीट करना चाहा और उसी के साथ मेरी कुछ क्लिप्स जो हैं वो डिलीट हो गई और इस वजह से जो है मैं वह अधूरी क्लिप के साथ आप लोगों के साथ वो वीडियो शेयर नहीं कर सका। मैंने किया नहीं क्योंकि आधी अधूरी वीडियो शेयर करने का कोई मतलब नहीं था। तो मैंने सोचा कि फिर से एक नई वीडियो पूरी शूट करूँगा और इसकी केयर टिप्स और सारी चीज़ों को लेकर आप लोगों से बातें करूँगा। बात अगर azalea के प्लांट की करी जाए तो बहुत सारी कलर वैरायटीज आपको इसमें देखने को मिल जाएंगी। ये मेरे पास जो है ये पिंक कलर के इसके अंदर फ्लावर आए हुए हैं, इसमें वाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं और इसमें आपको जो है बेबी पिंक भी देखने को मिल जाएगा और रेड भी जो है मिल जाएंगे। फ़िलहाल नर्सरी में ये दो कलर ही अवेलेबल थे और सिर्फ दो ही प्लांट मुझे दिखे, तो मैंने ये दोनों ले लिया था। 120 का एक प्लांट मुझे जो है ये पड़ा था। नर्सरी से जब आप कोई पौधा लेके आएँ तो सबसे पहले तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वहीं पर आप उसको अच्छी तरीके से चेक कर लें कि प्लांट किस तरीके के सॉइल में लगा हुआ है। सबसे पहला काम हमको यही करना है कि मिट्टी चेक कर लें कि किस तरीके की मिट्टी के अंदर वो पौधा वहाँ पर लगा हुआ है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये। बार बार मेरे पास क्वेश्चन आते हैं कि नर्सरी से पौधा लेके आया, दो दिन के बाद ख़राब हुआ, हफ्ते के बाद ख़राब हुआ या फिर दस दिन के बाद ख़राब हो गया। उनमें सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है ये है कि वहीं से उसकी मिट्टी ठीक नहीं होती है और जब हम घर पर लेके आते हैं तो वहाँ थोड़ा बहुत जो है चेंजिंग होने की वजह से जो है हम पानी वगैरह जब देते हैं तो समस्या ये होती है कि जो रूट रॉट धीरे हो रहा होता है वो तेज़ हो जाता है और पौधा मरने लगता है। तो मिट्टी सबसे पहले चेक कर लें, ना रही चिकनी मिट्टी होनी चाहिए और ना ही रेड। अगर आपके पास ऑप्शन नहीं बनता है कि मतलब आपको अच्छी मिट्टी में पौधे वो नहीं मिल पा रहे हैं, तो आप जब लेके आइए तो उनकी मिट्टी को पानी में डुबा कर जो है पहले ढीला कर लीजिए, उसके बाद आराम से धो कर जो है उनकी जड़ों को ओपन करके रिपोर्ट कीजिए। वो थोड़ा रिस्की प्रोसेस होता है, लेकिन अभी ये फरवरी का जो मंथ है इसमें पौधों के शौक में जाने के चांसेस बहुत कम रहेंगे।
तो सबसे पहले तो मैंने इनकी मिट्टी वहाँ पर चेक करी तो ये प्योर कोको पीट और जो है पत्तियों की खाद जो होती है उनके अंदर लगे हुए थे तो मुझे मिट्टी इसकी बहुत अच्छी लगी। पहला ये प्रोसेस <laughs> था कि मैंने जो है दोनों ही प्लांट इस वजह से ख़रीद लिए। थोड़ा कॉस्टली थे 120 का एक था 150 का बड़ा बोल रहे थे वो और 120 का मुझे एक पड़ा था। दूसरी चीज़ जो आपको चेक करनी है, इनकी पत्तियाँ वगैरह जो हैं किसी तरीके के फंगस या डिजीज़ का का शिकार तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है पौधे के अंदर, या पौधा जो है किसी तरीके से पत्ते वगैरह पीले करके गिरा तो नहीं रहा है, इस चीज़ को चेक कर लें। अगर आपको लगे कि हाँ हम इस चीज़ को जो है कवर अप कर सकते हैं घर पर ले जाकर केयर करके, तो ही आप रिस्क लीजिए, वरना जो है हेल्दी पौधे का ही चुनाव कीजिए, थोड़ा लेट लपेट भले ख़रीदना पड़े। अगला जो काम करना है, नर्सरी से हम जब इन दोनों चीज़ों को देखते हुए पौधे लेकर आ जाते हैं, तो अगला काम जो हमको करना है वो इनको एक हफ्ते या फिर मिनिमम चार से पाँच दिन अपने गार्डन के अंदर रख कर छोड़ देना है, क्योंकि अनुकूलन आप लोगों ने सुना होगा, जो पौधे होते हैं वो अपने पारिस्थितिकी के साथ मतलब एटमॉस्फेयर के साथ जो है अनुकूलन स्थापित करते हैं, और जैसे ही ये नए एटमॉस्फेयर के अंदर आते हैं तुरंत ये सेट नहीं हो पाते, और अगर हम इनकी रिपॉटिंग कर देते हैं रूट बॉल ओपन वगैरह करके, तो ये तुरंत ही शौक में चले जाते हैं और कभी-कभार ये मर भी जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान हमको रखना ज़रूरी है। बाकी azalea एक परमानेंट प्लांट है, ये हमेशा आपके गार्डन के अंदर ऐसे ही बना रहेगा। अभी इनके flowering का जो समय है वो शुरू होगा, मई जून तक flowering करेंगे और उसके बाद बीच में थोड़ा सा ये गैप करते हैं, उसके बाद फिर ये नवंबर तक अच्छे से flowering करते रहते हैं। तो azalea अभी आप नर्सरी से लेके आ सकते हैं। चार से पाँच दिन के बाद जब आप इनको रिपोर्ट करिए तो अब जो है बात आती है soil mix की। जो भी पौधा आप लेके आइए, मैं ये नहीं कह रहा कि azalea, जो भी पौधा आप लेके आ रहे हैं सबसे पहले आप उसकी सॉइल रिक्वायरमेंट को थोड़ा सर्च वगैरह कर लीजिए, आप किसी से पूछ लीजिए जिस पर आप ट्रस्ट करते हो, उसके बाद जो है उसी तरीके से soil mix तैयार कीजिए और उनके अंदर अपने पौधे को लगाइए। तो azalea के लिए जो soil mix मैंने तैयार किया था उसके अंदर मैंने 40% कोकोपीट रखा था और 40% कंपोस्ट रखा था। 20% में आपकी जो गार्डन सॉइल थी वो भी थी और सैंड भी था और राइस हस्क भी था। मतलब ज़्यादा जो क्वांटिटी थी वो मैंने कोकोपीट और कंपोस्ट की रखी थी, क्योंकि ये आपका जो पौधा है इसको बहुत ही लाइट वेट सॉइल पसंद होती है, इसके रूट्स का जो डेवलपमेंट होता है इसी तरीके की मिट्टी में अच्छा होता है। साथ ही साथ जो है इसको मॉइस्चर भी अपनी मिट्टी के अंदर पसंद होता है, तो कोको कोकोपीट और कंपोस्ट मिलकर अच्छा मॉइस्चर जो है होल्ड करती हैं और प्लस अच्छा न्यूट्रिएंट्स भी इनको flowering के लिए चाहिए होता है। 40% आपका कंपोस्ट जो होता है, चाहे आप वर्मी यूज कर रहे हैं या फिर काउडंग, तो उसके अंदर अच्छे न्यूट्रिएंट्स सोर्स भी इसको मिल जाते हैं।
इसके अंदर मैंने कुछ जाइम के दाने भी डाले थे, लगभग एक एक चम्मच दोनों पॉट के अंदर। तो अगर आपके पास जाइम हो तो यूज कर लीजिए, सीवीड हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने जाइम के दाने इसके अंदर डाल दिए थे। अच्छा, ये जो soil mix तैयार होगी इसमें सैंड और मिट्टी का इस्तेमाल इस वजह से करा जाएगा क्योंकि है क्या कि बहुत जल्दी जो है कभी कभार कोकोपीट जब ड्राई होती है तो बहुत जल्दी जो है ड्राई हो जाती है। मिट्टी कुछ रहेगी तो उसके अंदर मतलब ये जो स्ट्रक्चर बनेगा इनके अंदर ये सॉइल का वो अच्छा बनेगा। एरेशन के लिए मैंने इसमें राइस हस्क भी अच्छे से मिला दी है। तो ये परफेक्ट soil mix आपके लिए बनेगी। बात अगर करी जाए आपके इस पौधे के लिए फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की, तो सिर्फ उतना ही फर्टिलाइज़र देकर आपको नहीं छोड़ देना है। पंद्रह से बीस दिन के अंतराल पर आप इसको जो है जैसे कि इसके पत्तों के ऊपर आप सीवीड का छिड़काव कर सकते हैं। सीवीड का जो लिक्विड होता है उसको पानी में घोलकर। इसके अलावा जो है आप इसमें जो है थोड़ा बहुत डीएपी वगैरह अगर आपके पास हो तो चार पांच दाने जो है पंद्रह दिन के अंतराल पर डाल दीजिए। बाकी तो मैं सबसे अच्छा यही मानता हूँ कि आपके किचन के अंदर जो वेस्ट निकलता है उसको आप पानी के अंदर भिगो दीजिए। अड़तालीस घंटे के बाद जो है आप उसको छान कर अलग कीजिए उस पानी को, और उसके बाद उसको दोगुने पानी में मिक्स करके आप अपने पौधों की जड़ों में दे दीजिए। पत्तों पर स्प्रे मत कीजिए। पत्तों पर जब स्प्रे करना हो तो उसके लिए सीवीड ही सबसे ज़्यादा परफेक्ट होगा। ये चीज़ हो गई। और इसके अलावा जो है बात अगर आपके इस पौधे की सनलाइट की रिक्वायरमेंट के बारे में करी जाए तो बहुत हैवी सनलाइट ये पौधा नहीं पसंद करता है। चार से पाँच घंटे की जो है डायरेक्ट सनलाइट और उसके बाद जो है पूरे दिन इनडायरेक्ट सनलाइट जहाँ पर इसको मिले आप उसको उसी जगह पे प्लेस कीजिए। उसमें ही आपको बस इतनी सी ही सनलाइट के अंदर आपका पौधा खूब अच्छी ग्रोथ भी करेगा और flowering भी निकल कर आएगी। बात अगर मॉइस्चर की करी जाए तो मिट्टी के अंदर मैंने पहले ही बताया मॉइस्चर पसंद करता है ये पौधा, इसी वजह से कोकोपीट हम इतनी ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर मिक्स करते हैं। दो कारण होता है कोकोपीट यूज करने का, मिट्टी हल्की बने और साथ ही साथ जो है मॉइस्चर को होल्ड करे। तो मिट्टी के अंदर मॉइस्चर का एक लेवल मेंटेन करके हमको हमेशा रखना है, वरना इसके पत्ते जो हैं वो कम मॉइस्चर की वजह से भी बहुत जल्दी जल्दी ख़राब होकर जो है गिरते हैं। और ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी है, एक्स्ट्रा मॉइस्चर भी होल्ड नहीं होना चाहिए, इसी वजह से हमने थोड़ा बहुत सैंड भी इसके अंदर मिक्स किया है। अच्छा ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए जिससे पानी जो है वो एक्स्ट्रा वाटर जो है वो निकलता रहे। बात अगर फंगस या डिजीज़ के अटैक की करी जाए तो अभी इस टाइम पर कभी कभार मिलीबग वगैरह बहुत तेज़ी के साथ इस पौधे के ऊपर अटैक करते हैं। पौधे को चेक करते रहिए, रेगुलर टच में रहिए। अगर इस तरीके की समस्या दिखाई दे तो भी और नहीं भी तो पंद्रह दिन के अंतराल पर आप नीम ऑयल का स्प्रे इसके ऊपर, जैसे नीम ऑयल का स्प्रे किया जाता है गर्म पानी के अंदर डालकर, वो चीज़ भी आप रेगुलर करते रहिए। तो पौधा आपका ये अगर हो, अगर डिजीज़ का अटैक हुआ है तो इमिडाक्लोप्रिड का भी इस्तेमाल आप समय समय पर कर सकते हैं। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.